आई आपका स्वागत है अभी आज मैं आपसे बात करने माला हूं नीन के बारे में कि नीन क्या होती है देखें नीन जो है ना वह हर प्राणी मात्रों में एक जरूरी चीज है और और यूमन बींग उसको तो जरूरी ही जरूरी है बहुत ही आवश्चा है नीन के बारे में पूरी जानकरी है नीन तो उससे बात करते हैं मेरा नाम है दॉक्टर दीपक करें मैं मनोविकार सेक्सरोग सम्मोहन तथा वैसन मुटतग्यों महाराष्टे में अकोला में हम इन करते है नीन हो जाते हैं नीन की जहां से नीन थे पूरी जानकरी है है अगर नामारे जिंदगी का वन्थर्ड हिस्सा हम नीन में डालते हैं हो आध गंटे हम झ وج सोते हैं इसमें आध गंटे हम सोते हैं भावनों & विचार & शरीर इसमें गेश आपड़र हो जाती है इसमें पूरी नहीं लिया तो भावनों विचार & शरीर इसमें प्राबलम आते है Ro OFFICER प्रादन में प्राब्लम आजाएगा और वह प्राब्लम आता है इसलिए ज़रूरी है नीन लेना नीन यूजरी छे से आठ घंडे नीन लेना नॉर्मली आवश्यक है हर इंसान को किसको छे घंडे किसको आठ घंडे कि वुआ करे Genauं कि कुरोथ की कर 나 लुक्रे मुझ लीज चार घंडे से ठीक लगताएं चार घंडे हम सोते कुछ लोग बता ?ि कुछ लोग बता दें हैं अपता नहीं साग घंडे सोते हैं नीन में वातावरंग से मिलने वाली जो उत्तिय जना थो वह कम जाती है, वाताम जो भी कोछु रहा है उस प्लिक दिम्हा के पर आकों के जडिद्यूरी जो भी आता है दिमाग के ऊपर वह पूरा कम हो जाता है, मर इसका ऐसा आने कोछ उत्सका मालूब नहीं होता है क्विश जागा जाती है मतलब बात्ता वरण की स्टिबूला है जो है जो भी वहां से आवाज आ रही है जो भी लाइट आ रहे है होता कम मगर उसकी जानकारी होते रहती है कॉमा में मतलब बेयोशा में ऐसा नहीं आदमी बेयोशा रहां तो उसको कुछ सुनाई नहीं आए तो नीन के जरी आवाज एका तैडरेश अवे वहां से मतलब बेयोशाँ नहीं है क्योंकि इससे जल्दी जागरुकता आ सकती है फटाक से और अटोमेटिकली आदमी जागरुक हो जाता है बेवशी में नहीं होगा आदमी तो नीन और बेवशी यह अवस्ता अलग-अलग है नीद में बाहर की दुनिया की जानकरी होती नहीं है, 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 बाहर की दुनिया की जानकरी होती नहीं है कुछ भी हुआ है और मैं सोया था में बेहोशी olmं भी जै क्षोमा में criminal नीज इसको मालू को नी आमिशी हुआ है कम घो साय कि नीन में झाय आ मुझे बिच च्छ यारतं कि उस समय क्या हो गया कि क्षाल रहता है नहीं निन में हुआ हूआ जब निन आती है तू 오늘 माफ्लम हाथ है कि भी निन डा रही है को इस निन government is not होजुती है के लिवत निन आने के पहले है और जब नीन हो जाती उनको पता लगता है कि मैं नीन में था और मेरी नीन हो गई ऐसा उसको मालूम पड़ता है नीन दो प्रकार के होती है एक है REM स्लिप और दूसरी है NREM स्लिप REM इसका मतलब होता है कि Rapid Eye Movement Slip और NREM मतलब Non Rapid Eye Movement Slip तो REM स्लिप जो है उसको Paradoxical स्लिप भी बोलते हैं इसमें Electro Encephalogram निकाला मतलब EEG निकाला तो EEG जस्ट लाइक नॉर्मल वेकिंग स्टेट दिखता है कि नॉर्मली अवेकन जासा आपने जाता वैसी दिखता है और NREM स्लिप जो है वह नॉन Rapid Eye Movement Slip जो है उसको स्लिप बोलते हैं और उच समय इलेक्ट्रिकल एक्तिविटी तो वह पीड़ी एक्डम डाउन कम है और EEG लूम में इसमें आजाएगा एकडम इसमें अधम दिखेंगा एजी के एक्टिविटी जो है एकदम स्लो दिखेंगी उसमें थीटा डेल्टा वे उस बहुत जाद दिखेंगी और एजी अलग दिखता है एन आरियम स्लिप में तैसे यह 2 अवस्ता है अब हम आगे की वीडियो में जानकरेदेंगे आरियम एन आरियम होता क्या है अच्छी नीन कैसे होना चाहिए, ड्रीम्स कैसे आते हैं, और नीन अच्छी आने के लिए, अच्छी नीन होने के लिए क्या करना चाहिए, सब बाते में आप अगले वाले वीडियो में बताऊंगा, अभी इतना ही है, कि 6-8 घंटा नीन लेना जरूरी है, नीन ऐसी आवस्ता है कि जो स नीने से अवस्ता है कि जिसमें भारी स्टिमूलाई जो है, भार की बाताऊंगे से जो भी कुछ आ रहा है, उसकी जानकारी कम हो जाती है, और जल्दी आदमी वापस नॉर्मल स्टेट में उठके तैर हो सकता है, मैं उसको याद में रहता कि उसमें हुआ क्या, तो अभी त प्रेश च्राज के घजकि तैर है, तो यर्म देए Gang मैं वाद, यूर्म अट स्टी, रहती है, जैँ झा töल रहा है